Hello बच्चों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to our channel. My name is Priya और आज हम पढ़ेंगे law of chemical equilibrium. हमने अब तक equilibrium में क्या स्टडी कर लिया? हमने सबसे पहले equilibrium के बारे में एक बेसिक इंफॉर्मेशन कलेक्ट करी कि equilibrium एक्चुअली में क्या होता है। हमने देखा था कि अगर हम केमिकल equilibrium की बात कर रहे हैं that means हमें रिएक्शन में equilibrium को देखना है, और रिएक्शन में जब भी हम equilibrium को स्टडी करेंगे तो उसका मतलब है कि हमारे पास रिएक्शंस में क्या होता है, एक तरफ रिएक्टेंट्स होते हैं और दूसरी तरफ प्रोडक्ट्स होते हैं, और ये दोनों आपस में क्या होते हैं, equilibrium. तो हम इसको इस एरो से रिप्रेजेंट करते हैं, ये equilibrium का सिंबल होता है। अब यहाँ equilibrium का क्या मतलब है? देखो, अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल दूं, जैसे मैं दो स्टेप आगे गई और दो स्टेप पीछे आ रही हूँ उसी टाइम पे, ऐसे ही मैं कंटिन्यू हूँ, दो स्टेप आगे दो स्टेप पीछे, फिर दो स्टेप आगे फिर दो स्टेप पीछे। अब मैं ऐसे करती जा रही हूँ, लेकिन अब मैं आपसे थोड़ी देर बाद फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स बाद मैं ऐसे करते करते आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ एक पोजीशन पर रुक के कि मेरी बताओ पोजीशन में चेंज हुआ है या मैं वहीं पर हूँ। आप बोलोगे कि मैम आप तो उसी पोजीशन पर हो, कोई चेंज नहीं दिखा हमें तो। तो इसका क्या मतलब है? मैं तो कॉन्टिन्यूसली मोशन में थी, मैं आगे भी जा रही थी पीछे भी आ रही थी, यानी मैं तो अपना वर्क कर रही थी, लेकिन किसी और को तो वो वर्क नहीं दिख रहा था, वो तो बोल रहे थे आप तो उसी जगह पे खड़े हो, तो आप वर्क डन कैसे बता रहे हो। सिमिलरली जब हम रिएक्शंस की बात करते हैं तो रिएक्शंस में क्या होता है, हमारे पास जब रिएक्शन equilibrium में होती है तो उसका क्या मतलब है? उसका मतलब है कि जिस रेट से आपके रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, रेट का मतलब है जिस स्पीड से आपके रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, उसी स्पीड से या उसी रेट से हमारे प्रोडक्ट्स भी रिएक्टेंट्स में कन्वर्ट होते हैं। अब इसके अंदर जब हमारे पास rate of forward reaction is equal to rate of backward reaction होगा, उसे हम बोलते हैं कि ये equilibrium है, और इस equilibrium को हम बोलते हैं डायनामिक equilibrium. अब हमें ये तो समझ आ गया था कि हमारे पास equilibrium कैसे एस्टैब्लिश होता है, लेकिन अगर हमें ये पता करना हो कि equilibrium पे जब ये equilibrium हमारे पास एस्टैब्लिश हो जाएगा, इस equilibrium के टाइम पर इस रिएक्शन में रिएक्टेंट्स की क्या कॉन्सेंट्रेशन होगी, प्रोडक्ट्स की क्या कॉन्सेंट्रेशन होगी, तो हमें कैसे पता लगेगा? या फिर हमें ये पता है कि रिएक्टेंट्स इतने यूज हो गए तो प्रोडक्ट्स कितने बनेंगे, या फिर हमें ये पता है कि हमारे पास प्रोडक्ट्स इतने फॉर्म हुए थे equilibrium स्टेज पर, तो रिएक्टेंट्स किस टाइम हमारे पास रिएक्टेंट्स कितने यूज हुए। उन सारे क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए आता है हमारे पास law of chemical equilibrium. तो बस इस law of equilibrium, law of chemical equilibrium को हमें आज के लेक्चर में स्टडी करना है, लेकिन इससे पहले हम स्टार्ट करेंगे law of mass action.
अब ये लॉ ऑफ मास एक्शन क्या है? देखो पहले के टाइम पर क्या होता था, जो हमारे पास कॉन्सेंट्रेशन, हम आज वर्ड कॉन्सेंट्रेशन यूज करते हैं ना, पहले उसके लिए यूज करा जाता था एक्टिव मास। तो वहां से आपके पास वर्ड आया लॉ ऑफ मास एक्शन। अब इसका क्या मतलब है, लॉ ऑफ मास एक्शन में क्या बताया है? इसमें यह बताया है कि अगर मेरे पास कोई रिएक्शन हो रही है, सपोज मेरे पास ये रिएक्शन है जिसमें X moles of A react कर रहे हैं वाई मोल्स ऑफ बी के साथ और मेरे पास प्रोडक्ट्स की फॉर्मेशन हो रही है। अब इस रिएक्शन के अंदर मेरे पास ये रिएक्टेंट्स है जो कि प्रोडक्ट्स फॉर्म कर रहे हैं। लॉ ऑफ मास एक्शन के अकॉर्डिंग क्या है, उन्होंने ये बताया कि जब हम इस रिएक्शन की स्पीड या रेट को मेजर करेंगे तो वो किस पे प्रोपोर्शनल होगी। That means rate is proportional to what, वो हमें इस लॉ ऑफ मास एक्शन से पता लगा कि अगर मुझे कोई रिएक्शन मिली हुई है और उस रिएक्शन के बारे में मुझसे ये पूछ लिया कि ये किस स्पीड से हो रही है, तो उसका आंसर मुझे इस रिएक्टेंट साइड से ही मिलेगा। और वो चीज़ बताई है लॉ ऑफ मास एक्शन में। इन्होंने क्या बताया कि जब भी हमें किसी भी रिएक्शन की स्पीड मेजर करनी है या रेट मेजर करना है तो उसके लिए हमें रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन के बारे में पता होना चाहिए। बिल्कुल करेक्ट। तो उन्होंने बोला कि हमारे पास जो रेट होता है it is directly proportional to the concentration of reactants, और यहाँ हमारे पास रिएक्टेंट्स क्या है, ए और बी। तो ये दोनों हमारे पास रिएक्टेंट्स आ गए। और साथ में उन्होंने ये बोला कि इन रिएक्टेंट्स के जो जो हम रिएक्टेंट्स ले रहे हैं उनके कॉन्सेंट्रेशन में हम जिसको जिस भी हम रिएक्टेंट को यूज कर रहे हैं उसका जो न्यूमेरिकल कोफिशिएंट है, यानी कितने नंबर ऑफ मोल्स उस रिएक्टेंट के रिएक्ट कर रहे हैं, उसको हमें उसकी पावर में कंसिडर करना है। यानी यहाँ पर अगर X moles of A react कर रहे हैं that means ए की हमने कंसंट्रेशन तो ले ली बट उसकी पावर में हम उसमें एक्स यूज करेंगे। सिमिलरली बी के लिए हम क्या यूज करेंगे, वाई। तो यहाँ पर मेरे पास क्या पता लगा मुझे कि जो रेट है वो concentration raise to power its coefficient के प्रोपोर्शनल होता है। अब ये प्रोपोर्शनैलिटी साइन को यूज करके तो हम मैथमेटिकल कैलकुलेशंस नहीं कर सकते, क्योंकि जब भी हम कोई मैथमेटिकल वैल्यू निकालते हैं, क्योंकि यहाँ से तो हमें क्या निकालना है, हमें तो हमारी कॉन्सेंट्रेशंस के बारे में पता करना है कि equilibrium स्टेज पर क्या कॉन्सेंट्रेशंस होंगी, उसके लिए मुझे प्रॉपर इक्वल टू का साइन चाहिए ना, तो यहाँ पर प्रोपोर्शनैलिटी सिंबल को हटाना पड़ेगा। प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाने के लिए हम एक और कांस्टेंट यूज करेंगे और उस कांस्टेंट को बोलते हैं हम रेट कांस्टेंट। यानी जब मैं यहाँ से इस प्रोपोर्शनैलिटी सिंबल को हटाऊंगी तो मेरे पास एक कांस्टेंट आएगा जिसको हम बोलते हैं रेट कांस्टेंट, और उसको हम के से रिप्रेजेंट करते हैं। और यहाँ पे जो हम लोगों ने कंसंट्रेशन ली थी वो ऐसी की ऐसी आ जाएंगी। तो यहाँ पर के क्या है आपका, के है आपके पास रेट कांस्टेंट।
तो आप रेट कैसे निकालोगे? रेट निकालोगे आप rate constant multiply concentration of reactants raise to power their numerical coefficients. तो अगर हमें लॉ ऑफ मास एक्शन को डिफाइन करना हो तो हम उसे कैसे डिफाइन करेंगे? At constant temperature, rate of chemical reaction is directly proportional to, rate is directly proportional to product of molar concentration of reactants. Molar concentration of reactants के product with each concentration term raised to the power equal to the numerical coefficient of that species in a chemical equation. यानी यहाँ पर हमने इसके पावर में क्या लिया है, जो इसके आगे इसके coefficients हमने यूज करे हैं। अब ये तो हमने रेट देख लिया एक नॉर्मल रिएक्शन के लिए, पर हम यहाँ स्टडी क्या कर रहे हैं? equilibrium. तो हमें equilibrium के लिए भी तो रेट देखना पड़ेगा ना, और equilibrium में क्या होता है? रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन, और वैसे ही हमें निकालना पड़ेगा रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन, और वो दोनों क्या होते हैं? इक्वल। तो देखते हैं उससे हमारे पास क्या रिजल्ट आता है। तो कंसीडर कर लेते हैं एक जनरल equilibrium रिएक्शन। अब ये हमारे पास रिएक्शन क्या है? A moles of A B moles of B के साथ रिएक्ट कर रहे हैं और सी मोल्स ऑफ सी और डी मोल्स ऑफ डी को बना रहे हैं। यानी ये हमारे पास रिएक्टेंट्स हैं और ये हमारे पास प्रोडक्ट्स हैं। अब इसके अंदर अगर हम देखें तो यहाँ equilibrium साइन है। equilibrium साइन का क्या मतलब है कि रिएक्शन फॉरवर्ड भी हो रही है और बैकवर्ड भी हो रही है। तो मेरे पास दोनों रेट होंगे ना, फॉरवर्ड जाने का भी रेट होगा और बैकवर्ड आने का भी रेट होगा। तो हम दोनों रिएक्शंस लिखते हैं। सबसे पहले फॉरवर्ड रिएक्शन और बैकवर्ड रिएक्शन। हमारे पास फॉरवर्ड रिएक्शन क्या हो रही है? A moles of A react कर रहे हैं बी मोल्स ऑफ बी के साथ, और हमारे पास सी मोल्स ऑफ सी और D moles of D produce हो रहे हैं। और जब हम बैकवर्ड रिएक्शन की बात करेंगे तो यहाँ से रिवर्स हो जाएगी रिएक्शन, तब आपके C moles of C react करेंगे डी मोल्स ऑफ डी के साथ और आपके पास A moles of A plus B moles of B produce होंगे। अब इन दोनों रिएक्शंस के हमारे पास कुछ रिएक्शन में रेट कांस्टेंट होंगे, तो यहाँ पे हमने रेट कांस्टेंट ले लिया के एफ क्योंकि एक फॉरवर्ड रिएक्शन है, और यहाँ ले लिया के बी क्योंकि ये एक बैकवर्ड रिएक्शन है। तो जब मैं इन दोनों के रेट को निकालूंगी, इस रिएक्शन के रेट को मैं कैसे निकाल सकती हूँ? रेट कांस्टेंट मल्टीप्लाई रिएक्टेंट्स की concentration raise to power its coefficient. तो यहाँ पर भी वही करेंगे, रेट कांस्टेंट क्या है? के एफ इनटू हमारे पास रिएक्टेंट्स क्या है? ए एंड बी। ए की पावर क्या जाएगी? Raise to power A and B raise to power B. ये हमारे पास इस रिएक्शन का रेट है। सिमिलरली जब हम दूसरी रिएक्शन की बात करेंगे तो इस रिएक्शन का रेट आएगा मेरे पास K B into C raise to power C and D raise to power D. ये दोनों मेरे पास दोनों रिएक्शंस के रेट आ गए। अब जब मैं equilibrium पे बात करूंगी At equilibrium, equilibrium stage पे क्या होता है, मेरे पास जो दोनों रेट है, rate of forward reaction is equal to rate of backward reaction. Forward reaction का रेट क्या है मेरे पास ये, और बैकवर्ड रिएक्शन का रेट क्या है ये। That means मेरे पास ये दोनों रेट क्या हो जाएंगे, इक्वेट हो जाएंगे। तो मेरे पास K forward into A raise to power A into B raise to power B will be equal to K backward into C raise to power C into D raise to power D. ये मेरे पास इक्वेशन बन जाएगी। तो यहाँ से मैं K forward by K backward calculate कर सकती हूँ, और K forward by K backward और कुछ नहीं होता, होता है के सी। अब ये के सी क्या है, के सी है मेरे पास equilibrium constant. तो के सी की वैल्यू क्या आएगी, जब हम K forward by K backward करेंगे तो मेरे पास इसकी वैल्यू आएगी C raise to power C into D raise to power D divided by A raise to power A into B raise to power B. ये मेरे पास आ रही है के सी की वैल्यू। यानी यहाँ से मैं के सी क्या लिख सकती हूँ, C raise to power C into D raise to power D divided by A raise to power A into B raise to power B. तो ये हो गई मेरी के सी की वैल्यू। यानी आप equilibrium constant ऑफ रिएक्शन कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, सी और डी क्या आपके पास प्रोडक्ट्स, और ए और बी क्या आपके पास रिएक्टेंट्स। यानी कि अगर आपको किसी भी रिएक्शन का equilibrium constant कैलकुलेट करना हो तो उसके लिए आपको प्रोडक्ट्स की concentration raise to power its coefficient divided by reactants की concentration raise to power its coefficient को निकालना पड़ेगा। यानी एक तरीके से प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन का रेशियो होता है केसी। और अगर हम इसे कांस्टेंट बोल रहे हैं, क्योंकि हम वर्ड में ही आ रहा है ना equilibrium constant, तो इसका क्या मतलब है कि कोई भी एक पर्टिकुलर रिएक्शन, एक पर्टिकुलर रिएक्शन का क्या मतलब है कि जैसे आपके पास एक रिएक्शन हो रही है N two plus three H two, जिससे आपके पास टू एन एच थ्री मिल रहा है, तो इसका मतलब है कि इस रिएक्शन को अगर आप डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन में भी यूज़ करोगे, एन टू और एच टू के अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन को यूज़ करके अमोनिया फॉर्म करोगे, तब आप जब केसी को कैलकुलेट करोगे हर एक स्टेप के लिए, मतलब हर एक एक्सपेरिमेंट के लिए, कि जब आपने एन टू और एच टू की कुछ अलग कॉन्सेंट्रेशन ली तब आपने केसी की वैल्यू निकाली, सिमिलरली जब आप दूसरी कॉन्सेंट्रेशन लेकर केसी की वैल्यू निकाल रहे हो तो आपके पास जो डिफरेंट डिफरेंट केसीज की वैल्यू आएंगी वो सब सेम आएंगी।
सेम क्यों आएंगी? क्योंकि यहाँ पर मेरे पास equilibrium constant हम कैलकुलेट कर रहे हैं कि इस रिएक्शन को आप चाहे किसी भी कॉन्सेंट्रेशन पर फाइंड आउट करो, इस रिएक्शन को, इस एक रिएक्शन का equilibrium constant वो हमेशा कांस्टेंट वैल्यू ही देगा। तभी तो हम ये यूज कर रहे हैं कि हम इस रिएक्शन से पता कर सकते हैं कि अगर मेरे पास equilibrium constant की वैल्यू आ रही है तो मैं उस रिएक्शन से उसके कॉन्सेंट्रेशन के बारे में पता कर सकती हूँ। अब मैंने ये equilibrium constant निकाल तो लिया, तो अब ये हमें इसी से हमें पता लगेगा कि लॉ ऑफ equilibrium क्या है, क्योंकि और कुछ नहीं है लॉ ऑफ equilibrium, आपको यही चीज डिफाइन करनी है अपने वर्ड्स में, उसे हम लॉ ऑफ equilibrium बोल देते हैं। तो लॉ ऑफ equilibrium को जब हम डिफाइन करेंगे तो उसका क्या हमारे पास हमारे पास एक डेफिनेशन बनकर आएगी। Law of chemical equilibrium states that at a given temperature the ratio of products of equilibrium concentration of the products to that of the reactants with each concentration term raised to the power equal to the respective stoichiometric coefficients in balanced chemical reaction has a constant. इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है? इस स्टेटमेंट का क्लियर मीनिंग और कुछ नहीं है, यही है कि जैसे आपके पास एक रिएक्शन है N two plus three H two gives two N H three. अब इस रिएक्शन के अंदर क्या है, यहाँ पर आपके पास ये रिएक्टेंट्स हैं और ये प्रोडक्ट्स हैं। इसमें ये बोला है जब आप कोई भी equilibrium constant की वैल्यू फाइंड आउट करोगे ना किसी भी रिएक्शन के लिए, equilibrium constant क्या है मेरे पास केसी, तो उस टाइम पर आप प्रोडक्ट्स की कॉन्सेंट्रेशन का प्रोडक्ट, यानी जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उन सबकी कॉन्सेंट्रेशन का प्रोडक्ट लोगे, raise to power their stoichiometric coefficients divided by reactants की भी इसी तरीके से कॉन्सेंट्रेशंस का product raise to power its stoichiometric coefficients. अब आप कंफ्यूज हो रहे होगे कि सोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स क्या है। सोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स और कुछ नहीं है, बस हमारे पास जो नंबर ऑफ मोल्स रिएक्ट हो रहे वही है। यहाँ पर अगर हम इसमें इस रिएक्शन की बात करें तो यहाँ पर मैं केसी की वैल्यू कैसे निकालूंगी, प्रोडक्ट क्या है मेरे पास एन एच थ्री, और इसका सोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट क्या है, ये जो आगे टू लिखा हुआ है ना वर्ड की टू मोल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, यही इसका सोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट है। तो यहाँ पर एन एच थ्री की जो पावर होगी वो टू होगी डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन, और वो मेरे पास रिएक्टेंट्स क्या है एन टू और एच टू, और एच टू को मैं पावर थ्री में लेकर जाऊंगी। तो यहाँ से मैं इस तरीके से इस रिएक्शन के लिए केसी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकती हूँ। अब ये जो मैंने ऊपर स्टेटमेंट लिखी है ये यहाँ तक तो क्लियर हो गई, raise to power the respective stoichiometric coefficients in balanced chemical reaction. लेकिन हैज अ कांस्टेंट वैल्यू का क्या मतलब है, इस कांस्टेंट वैल्यू वर्ड का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जैसे आपकी ये रिएक्शन है, अब इस रिएक्शन को आपने तीन डिफरेंट केसेस में परफॉर्म किया।
पहला केस आपने क्या लिया कि यहाँ पर आपने इसके दो मोल्स और इसके सिक्स मोल्स कंसिडर कर लिए एन टू और एच टू के। फिर नेक्स्ट केस में आपने इसका वन मोल और इसके थ्री मोल्स कंसिडर करे, और उससे नेक्स्ट केस में आपने इसके थ्री मोल्स और इसके नाइन मोल्स कंसिडर करे। अब इन मोल्स को जब हम रिएक्ट करेंगे आपस में, इन रिएक्टेंट्स को जब रिएक्ट करेंगे तो मेरे पास कुछ अमाउंट ऑफ मोल्स में अमोनिया की फॉर्मेशन होगी, यहाँ पर कुछ भी अमाउंट में फॉर्मेशन होगी। अब यहाँ से मेरे पास हर एक उसके लिए केसी की वैल्यू आएगी, यहाँ K C one, K C two और के सी थ्री। तो कांस्टेंट का क्या मतलब है कि मेरे पास ये रिएक्शन तो सेम है, एन टू और एच टू से अमोनिया की फॉर्मेशन हो रही है, तो ये जो मेरे पास केसी की वैल्यू आ रही है अलग अलग K C one, K C two, K C three, उनके बीच में रिलेशन क्या होगा? इनके बीच में रिलेशन होगा कि ये सारी वैल्यूज एक दूसरे के सिमिलर आएंगी, ऑलमोस्ट इक्वल आएंगी, सिर्फ पॉइंट्स में डिफरेंस होता है। उसी को तो हम बोलते हैं equilibrium constant. Constant word इसलिए तो यूज कर रहे हैं कि आप एक रिएक्शन को चाहे आप चेंज कर दे रहे हो उसकी कॉन्सेंट्रेशन को कितना मर्जी, लेकिन जब आप उसके equilibrium constant की वैल्यू निकालोगे ना, वो सेम आएगी। और ये सेम आ रही है इसी रीजन से तो हमें अपने सारे क्वेश्चंस का आंसर मिलेगा। क्योंकि देखो हमारे पास क्वेश्चंस क्या क्या थे कि हम equilibrium constant हमें पता होगा तो हम उसकी equilibrium मिक्सचर को फाइंड आउट कर सकते हैं। equilibrium मिक्सचर क्या था कि रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की कॉन्सेंट्रेशन हमें निकालनी है equilibrium स्टेज पर। तो अगर आपके पास केसी की वैल्यू है तो आप प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स का रेशियो निकाल सकते हो ना, उससे आपको एक रफ आइडिया हो जाएगा कि मेरे पास रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स में कितनी कितनी अमाउंट थी equilibrium स्टेज पर। सिमिलरली अगर आपके पास केसी की वैल्यू है और रिएक्टेंट्स पता है आपको तो प्रोडक्ट्स की कॉन्सेंट्रेशन आ जाएगी, और अगर आपके पास प्रोडक्ट्स हैं केसी की वैल्यू है तो रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन आ जाएगी उसकी equilibrium स्टेज पर। और अगर आपके पास ये सारी वैल्यूज हैं तो आप इसके रिएक्शन के सोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स को भी फाइंड आउट कर सकते हो, अगर आपको रिएक्शन को डायरेक्ट बैलेंस नहीं करना तो, वरना आप नॉर्मल बैलेंस करो आपके पास वैसे भी सोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स आ जाएंगे। तो ये हमारे पास law of chemical equilibrium हमने जो निकाला है ये इस वजह से हमने निकाला है ताकि हमें हमारे equilibrium स्टेज के सारे क्वेश्चंस का आंसर मिल जाए कि equilibrium स्टेज तो अटेन हो गई, अब इसके बाद क्या, इसके बाद इसकी कॉन्सेंट्रेशन कैसे पता करेंगे, हमारे पास रिएक्टेंट्स की क्या कॉन्सेंट्रेशन है, प्रोडक्ट्स की क्या कॉन्सेंट्रेशन है, equilibrium स्टेज पे किस तरीके की मेरे पास equilibrium मिक्सचर बना है मुझे मिला है, उन सभी क्वेश्चंस का आंसर क्या देगा हमें सोल्यूशन, केसी की value, law of chemical equilibrium से जो मेरे पास केसी आया है इससे मुझे सारे क्वेश्चंस का आंसर मिलेगा। अब ये जो मैंने केसी की वैल्यू निकाली है ना, इसको हम एक्सपेरिमेंटली भी प्रूव कर सकते हैं। एक्सपेरिमेंटली प्रूव करने के लिए हम एक रिएक्शन कंसिडर करते हैं एच आई की फॉर्मेशन। अब इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, मेरे पास एच टू और आई टू की रिएक्शन से एच आई की फॉर्मेशन हो रही है। अब इस रिएक्शन को ना मैंने सिक्स डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स यानी सिक्स डिफरेंट केसेस लिए इस रिएक्शन के लिए।
One two three four five and six. In six different cases में ना मैंने अलग अलग कॉन्सेंट्रेशंस ले ली। सबसे पहले मैंने जो फर्स्ट फोर एक्सपेरिमेंट्स अपने कंसिडर करे, इसमें मैंने क्या कंसिडर किया कि मैं एच टू और आई टू की कॉन्सेंट्रेशंस को चेंज कर रही हूँ। यहाँ हम एच टू लिखते हैं, फिर आई टू और यहाँ एच आई। कि मैंने पहले बार जो फर्स्ट टाइम रिएक्शन ली उसके अंदर मैंने यहाँ पर इसकी कॉन्सेंट्रेशन ले ली फाइव मोलर, इसकी ले ली लेट से थ्री मोलर। सिमिलरली जब मैं उसको सेकेंड रिएक्ट एक्सपेरिमेंट उसका सेकेंड केस कंसिडर कर रही हूँ इसी रिएक्शन के लिए, मैंने ले लिया यहाँ पर इसकी कॉन्सेंट्रेशन ले ली लेट से सिक्स मोलर और आई टू की कॉन्सेंट्रेशन ले ली टू मोलर। और ऐसे ही आगे मैंने चेंज कर दिया, इसको ले लिया मैंने फोर पॉइंट फाइव मोलर्स और इसको ले लिया मैंने थ्री पॉइंट टू मोलर्स, मैंने कॉन्सेंट्रेशन चेंज कर दी। और ऐसे ही मैंने फोर्थ केस के लिए भी सिमिलरली कॉन्सेंट्रेशंस को चेंज कर दिया। अब ये जो मैंने कॉन्सेंट्रेशन चेंज करी है इससे मेरे पास एच I की फॉर्मेशन तो हो रही है इन सब के अंदर, पर हम वो नहीं देख रहे कितनी फॉर्मेशन हो रही है, क्योंकि हमें बस एक आइडिया चाहिए कि हमने इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव कैसे करा। यहाँ पर मेरे पास एच I की फॉर्मेशन हो रही है और बाकी जो फिफ्थ सिक्स केस था, यानी ये दो एक्सपेरिमेंट्स थे जो हमारे, इसमें क्या किया हमने, हमारे पास equilibrium स्टेज पे फॉरवर्ड और बैकवर्ड रिएक्शन दोनों हो सकती हैं। तो हमारे पास जो फर्स्ट फोर एक्सपेरिमेंट्स हैं उसमें तो हमने फॉरवर्ड रिएक्शन कंसिडर कर ली। अब हम फिफ्थ और सिक्स्थ रिएक्शन के एक्सपेरिमेंट के अंदर बैकवर्ड रिएक्शन कंसिडर कर रहे हैं, क्योंकि हमने पढ़ा था ना कि equilibrium चाहे हम फॉरवर्ड से कंसिडर करें रिएक्टेंट्स की साइड से या प्रोडक्ट्स की साइड से कंसिडर करें उस रिएक्शन को, equilibrium तो अटेन होगा। तो यहाँ पर मैंने एच I के साथ स्टार्ट किया, यानी इन दोनों इन चार रिएक्शंस के अंदर तो मैंने क्या करा, एच टू और आई टू को यूज करके एच I की फॉर्मेशन करी। और फिफ्थ और सिक्स्थ एक्सपेरिमेंट में मैंने क्या करा, एच I को यूज करके उसकी डीकम्पोजिशन करी एच टू और आई टू में। तो यहाँ पर मैंने एच I की कुछ कॉन्सेंट्रेशन ली, लेट से यहाँ मैंने ले लिया एट पॉइंट टू मोलर और यहाँ ले लिया मैंने सेवन मोलर, दोनों अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन ली। इससे मेरे पास कुछ अमाउंट एच टू और आई टू का प्रोड्यूस हुआ। तो यहाँ मेरे पास सिक्स डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स मुझे मिले। अब इन एक्सपेरिमेंट्स को स्टडी करने के लिए हमारे पास तो एक ही चीज़ है equilibrium को स्टडी करने के लिए, equilibrium constant. तो यहाँ से हम equilibrium constant की वैल्यू निकाल रहे हैं इन सिक्स एक्सपेरिमेंट्स की। जब हम इन सिक्स एक्सपेरिमेंट्स की equilibrium constant की वैल्यू निकाल रहे हैं तो हम दो तरीके से निकाल सकते हैं। एक तो है कि मैं सिर्फ कॉन्सेंट्रेशंस को कंसिडर करूं, उसके कॉफिशिएंट्स को कंसिडर ना करूं, और दूसरा मेथड है कि मैं उसके कॉन्सेंट्रेशंस के साथ साथ उसके कॉफिशिएंट्स को भी कंसिडर करूं। यानी फर्स्ट हमारे पास क्या हमने तरीका निकाला, हमने सोचा कि प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स की रेशो तो होती है, हमें पता है कि प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स की रेशो से equilibrium constant आता है, लेकिन वो जो equilibrium constant हमारा आया है उसमें हमें सोशियोमेट्रिक कॉफिशिएंट्स को यूज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, वो हमें यहाँ से पता लगेगा। तो पहले हमने क्या करा, प्रोडक्ट्स की कॉन्सेंट्रेशन को रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन से डिवाइड करा और यहाँ से सारे के सारे एक्सपेरिमेंट्स के लिए केसी की वैल्यू निकाली। यहाँ से हमें क्या रिजल्ट मिला? हमें रिजल्ट मिला कि यहाँ से जो हम केसी की वैल्यू निकाल रहे थे ना, वो इन सिक्स के सिक्स एक्सपेरिमेंट्स के लिए अलग अलग आ रही थी। That means different value of K C for all six experiments, यानी कि हर एक एक्सपेरिमेंट के लिए एक डिफरेंट वैल्यू आ रही थी। अब हमने ये रेशो तो कंसिडर कर ली एक बार, दूसरे केस में हमने क्या कंसिडर करा कि अब हम इन रेशो के साथ साथ प्रोडक्ट्स की concentration raise to power its coefficient use करेंगे और रिएक्टेंट्स की concentration raise to power its coefficients को यूज करेंगे। अब यहाँ से जब हमने केसी की वैल्यू निकाली इन सिक्स के सिक्स एक्सपेरिमेंट्स के लिए, तो हमें क्या रिजल्ट मिला कि इन सिक्स एक्सपेरिमेंट्स की केसी की वैल्यू ऑलमोस्ट सिमिलर आ रही है। That means similar value is obtained for all six experiments. अब यहाँ से हमें क्या पता लगा? देखो, जब हमने law of chemical equilibrium पढ़ा था उसमें हमने क्या पढ़ा था कि केसी की वैल्यू, यानी जो हम प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन का रेशियो हम निकाल रहे हैं, उसकी वैल्यू हमारी कांस्टेंट आनी चाहिए। कांस्टेंट आनी चाहिए तो यहाँ आपके पास दोनों में से किस में रिजल्ट्स कांस्टेंट आ रहे हैं? सेकेंड वाले में, क्योंकि यहाँ पर आपने क्या यूज किया है? कॉफिशिएंट्स। तो इसका मतलब हमें ये तो पता लग गया कि equilibrium constant कैलकुलेट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स की रेशियो सफिशिएंट नहीं होती, उसको हमें रिएक्शन को बैलेंस करके उसके कॉफिशिएंट्स के बारे में भी पता होना चाहिए। तो यहाँ से एक्सपेरिमेंटली भी प्रूव हो गया कि केसी को जब हमें कैलकुलेट करना है या equilibrium constant को हमें कैलकुलेट करना है तो प्रोडक्ट्स की concentration raise to power its coefficient divided by reactants की concentration raise to power its coefficient को यूज करेंगे। तो अगर हम इस रिएक्शन का equilibrium constant निकालें तो क्या होगा हमारे पास? K C is equal to product क्या है यहाँ पर? H I, H I का सोशोमेट्रिक कोफिशिएंट क्या है मेरे पास? Two raise to power its power two divided by H two and I two. अब इनके तो वन वन है तो इसको वन वन ही रखेंगे। तो यहाँ से मेरे पास इस रिएक्शन का केसी फाइंड आउट हो गया। अब केसी को कैलकुलेट करते हुए आपको कुछ पॉइंट्स का ध्यान रखना है। चलो देखते हैं वो पॉइंट्स क्या है हमारे पास। अब इस law of chemical equilibrium को स्टडी करते हुए आपको कुछ कांस्टेंट कुछ पॉइंट्स का ध्यान रखना है। वो पॉइंट्स पॉइंट्स कैसे हैं हमारे, क्या क्या पॉइंट्स हैं? फर्स्ट पॉइंट हमारे पास क्या है? Equilibrium constant for reverse reaction is inverse of equilibrium constant for the reaction in forward direction. इसका क्या मतलब है कि जैसे आपके पास एक रिएक्शन है, A plus B reacts to form C plus D. यहाँ से आपके पास एक equilibrium constant की वैल्यू आ रही है के सी। जब आप इस रिएक्शन को रिवर्स कर दोगे, यानी अब आप रिएक्शन लिख रहे हो C plus D reacts to form A plus B, ये इस रिएक्शन का रिवर्स ही तो है। और यहाँ से आपके पास जो equilibrium constant की वैल्यू आ रही है वो आ रही है के सी डैश। तो के सी डैश और के सी में क्या रिलेशन होगा? K C dash will be equal to one upon K C, यानी आपके पास जो आपका equilibrium constant इनवर्स हो जाता है जब आप डायरेक्शन को रिवर्स करते हो। ये फॉरवर्ड रिएक्शन थी, ये हमारे पास उसका इनवर्स हो गया। तो यहाँ पर आपके पास जो equilibrium constant की वैल्यू आएगी वो उसकी जो पहले वाली एक सिंगल रिएक्शन में जो हमारे पास इनिशियल हमने कंसिडर करी थी उसका इनवर्स हो जाएगा। सेकेंड पॉइंट हमारे पास क्या है जो आपको ध्यान रखना है? सेकेंड पॉइंट में क्या बोला है, if we change the stoichiometric coefficients in a chemical equation by multiplying throughout by a factor then equilibrium constant also reflects the change. इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है? जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास रिएक्शन है A moles of A B A reacts with B moles of B and forms C moles of C plus D moles of D. इससे आपके पास equilibrium constant की वैल्यू आ रही है के सी। अब आपने इस पूरी रिएक्शन को किसी एक फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया, लेट से आपने एन फैक्टर से इसको एन से मल्टीप्लाई करा, तो आपके पास एक हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी, N into A moles of A plus N into B moles of B reacts to form N into C moles of C plus N into D moles of D. ये हमारे पास रिएक्शन आ जाएगी। अब इस रिएक्शन का भी हमारे पास एक equilibrium constant आएगा। तो इन दोनों equilibrium constants में अब क्या रिलेशन होगा, तो यहाँ से आपके पास जो के सी डैश का रिलेशन होगा that will be equal to K C raise to power वो फैक्टर जिससे आपने मल्टीप्लाई करा है। अब यहाँ पर आप ध्यान दो, जैसे आप सोशियोमेट्रिक कॉफिशिएंट्स को उनकी पावर में लेके जाते थे ना प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन के, सिमिलरली यहाँ पर भी आपने तो सोशियोमेट्रिक कॉफिशिएंट्स में ही चेंज करा है, तो इस वजह से हमने इसको भी इसकी पावर में ही कंसिडर करा है। तो इन दोनों पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है, ये पॉइंट्स आपको आगे न्यूमेरिकल सॉल्व करने में थोड़ा सा हेल्प करेंगे। अब आज के लेक्चर के बेसिस पर आपकी एनसीईआरटी में दो प्रॉब्लम्स गिवन है, तो उनको भी देख लेते हैं कि वो प्रॉब्लम्स क्या है। प्रॉब्लम नंबर six point one में क्या पूछा है, the following concentrations were obtained for the formation of ammonia from N two and H two at equilibrium at five hundred kelvin. ये आपको तीनों मॉलिक्यूल्स की कॉन्सेंट्रेशन गिवन है और आपको कैलकुलेट करना है equilibrium constant. तो equilibrium constant you calculate करने के लिए हम क्या करते थे, K C is equals to products की concentration raise to power their coefficients divided by reactants की concentration raise to power their coefficients. अब यहाँ पर मेरे पास क्या हो रहा है, formation of ammonia from N two and H two. तो सबसे पहले हमें रिएक्शन लिखनी पड़ेगी।
N two plus H two reacts to form ammonia, और ये हमारे पास equilibrium पे हो रही है तो इस वजह से हमने equilibrium का सिंबल यूज करा है। अब अगर हम इस रिएक्शन को बैलेंस करेंगे तो मेरे पास बैलेंस होने के बाद रिएक्शन क्या ऑब्टेन होगी, रिएक्शन ऑब्टेन होगी मेरे पास ये, यानी मुझे इनके कोफिशिएंट्स के बारे में भी पता लग गया। तो यहाँ से जब मैं इसकी केसी की वैल्यू निकालूंगी तो वो क्या आएगी, प्रोडक्ट क्या है मेरे पास अमोनिया, उसकी हमारे पास कोफिशिएंट की वैल्यू क्या है टू, तो raise to power two divided by reactants क्या है N two and H two. N two की वैल्यू हमारे पास रेस टू पावर वन होगी और एच टू की हमारे पास होगी रेस टू पावर थ्री। बस यहाँ पर इन कॉन्सेंट्रेशन को हमें पुट करना है और मुझे कॉन्सेंट्रेशन गिवन ही है क्वेश्चन के अंदर, तो यहाँ से मेरे पास केसी की वैल्यू क्या आएगी, अमोनिया की कॉन्सेंट्रेशन है one point two ten raise to power minus two raise to power two divided by N two की कॉन्सेंट्रेशन है one point five into ten raise to power minus two into H two की कॉन्सेंट्रेशन है three into ten raise to power minus two raise to power three. तो यहाँ से आपके पास केसी की वैल्यू आ रही है one point zero six into ten raise to power three. ये आपके पास केसी की वैल्यू आ रही है। ये था आपके पास question number six point one. अब देखते हैं सिक्स पॉइंट टू में क्या पूछा है। प्रॉब्लम नंबर सिक्स पॉइंट टू क्या है, At equilibrium the concentration of N two, O two and N O are given in a sealed vessel at eight hundred Kelvin. Equilibrium पर एक सील्ड वेसल में एन टू और ओ टू और एन ओ की कॉन्सेंट्रेशन ये थी। What will be the value of K C for the reaction, और रिएक्शन आपको ये गिवन है। तो यहाँ से आप केसी की वैल्यू क्या निकालोगे, सबसे पहले हमें पता है केसी की वैल्यू होती है प्रोडक्ट्स बाय रिएक्टेंट्स की ratio raise to power their coefficients. तो यहाँ पर प्रोडक्ट्स क्या है मेरे पास एन ओ और रिएक्टेंट्स क्या है N two and O two. तो यहाँ मेरे पास केसी की वैल्यू क्या आएगी, केसी की वैल्यू आएगी आपके पास N O raise to power its coefficient, coefficient कितने आपके पास टू, डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन, रिएक्टेंट्स क्या है मेरे पास N two and O two. ये मेरे पास रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन आ जाएगी और इनके कोफिशिएंट्स वन वन ही है। तो यहाँ मेरे पास बस केसी की वैल्यू में मुझे इनकी कॉन्सेंट्रेशंस को पुट करना है। मुझे सारी कॉन्सेंट्रेशंस गिवन है, तो एन ओ की कॉन्सेंट्रेशन क्या है मेरे पास two point eight into ten raise to power minus three raise to power two divided by N two की है मेरे पास three into ten raise to power minus three और ओ टू की कॉन्सेंट्रेशन है four point two into ten raise to power minus three molar. यहाँ से आपके पास केसी की वैल्यू आएगी और केसी की वैल्यू क्या आ रही है आपके पास यहाँ पॉइंट सिक्स टू टू, ये है आपके पास केसी की वैल्यू। अब ये ध्यान रखना यहाँ पर हम कोई भी यूनिट यूज नहीं कर रहे, यहाँ पर भी हमने कोई यूनिट यूज नहीं करी, यहाँ पर भी कोई यूनिट यूज नहीं करी, क्योंकि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कॉन्सेंट्रेशन को कॉन्सेंट्रेशन से डिवाइड कर रहे हैं, जिस वजह से आपकी वो यूनिट्स कैंसिल हो जाती हैं और हमारे पास ओवरऑल जो equilibrium constant आता है वो एक यूनिटलेस हमारे पास क्वांटिटी आती है जो हम कैलकुलेट करके निकालते हैं। So this was your equilibrium constant के बारे में। यहाँ पर हमने एक law of chemical equilibrium को स्टडी करा, हमने लॉ ऑफ मास एक्शन देखा, फिर हमने ये देखा कि हम एक्सपेरिमेंटली कैसे प्रूव कर सकते हैं कि law of chemical equilibrium हमारे पास इसी का रेशियो होती है raise to bar its coefficients, products and reactants की। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करेंगे होमोजीनियस equilibrium को। I hope आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। Thank you.